बढ़ती महंगाई को लेकर नाशनल कांफरेंस के नेटाओं वकारिकरताओं ने पुँच के बस टेंड पर जम कर नारे बाजी कर सरकार के खिलाफ दिरूत प्रतेशन किया नेटाओं ने कहा कि पेट्रोल डीजल और गैस के दाम आस्वान चूरे है पर बीजेपी सरकार महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रही है आम जनता को खाने पीने के लाले पड़ रहे हैं पिछले काफी दिनों से डीजल पट्रोल खाने-पीने की हर एक आइटम जैसे सक्सों का तेल हो आट आचावल और दिगर आइटम जो हमारी रोज मरा की जिन्दी में जो हैं जूज करते हैं लपीजी गैस लेंडर की बाद करें तो पिछले कुछ महीने पहले जो उसका रेट ता कुछ ता और आज की रेट में जो इसका रेट है जो आसमान चूरा है पैट्रोल डीजल ज बच्चों की स्टेशनरी लेने के लिए और जब दो देखते हैं के रेट जो इतने बढ़ गया है तो चाहिद हो सकता है कि अपनी बच्चों की रिक्वाइर्मेंट भी वह पूरा निकर सकते क्योंकि उनकी पाकट भी जो है अलोरी कर रही है पिछले कुछ टाइम से जो करो दो वक्त की रोटी से मजबूर हैं आप देखी एक ब्यारीदार आदमी जो है सुबह आता है शाम को जब कमा के अपने घर जाता है तो शायद हो आपने बच्चों की रोटी भी पूरी नहीं कर सकता हर एक चीज जो है महंगी हो चुकी है मैं आपके चैनल के माद्यम के तू ऐडिविस्टेशन और अडिसेशन जमुएंड केशमील और साब से रिक्वेस्ट करता हूं के जल से जल बढ़ती महंगाई पे रोक लगाए जाए ज़ल से जल बढ़ती महंगाई पे रोग लगाई जाए ऐसा ना हो कि काल ये लोग सट्कों पे उत्रे उसकी जिम्हधार ज पुन्च से दिस्ट्रेट टाइम्स के लिए संजीव शर्मा की रिपोर्ट